हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों, मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपके सामने आज Sitting-Arrangement यानी Reasoning की एक क्लास लेकर आया हूँ। इसमें दोस्तों अगर देखा जाए तो हम एक, एक क्लास पहले बना चुके हैं, ठीक है दोस्तों, और दूसरी क्लास ये होने वाली है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि Sitting-Arrangement अगर देखा जाए तो दो तरीके से हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आज जो फर्स्ट टाइम की अगर बात की जाए तो फर्स्ट टाइम में यानी एक तो बैठता है जो भी Sitting-Arrangement होगा वो किस, किस शेप में बैठेगा, वो बैठेगा वर्ताकार शेप में, ठीक है ना दोस्तों। कैसी शेप होगी उनकी, वर्ताकार शेप, और एक होगी लाइन के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। वर्ताकार के बारे में हमने बात की ही थी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की क्लास आपको बहुत पसंद आने वाली। और दोस्तों दूसरी बात, ये जो क्लास होती है ना दोस्तों, ये स्पेशली सभी कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत ज़्यादा खास है, खास तौर से Bank और SSC के लिए, ठीक है ना दोस्तों। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जब तक ये क्लास चले कोशिश करना कि आप हिलने डुलने की कोशिश ज़्यादा ना करें। हिलने डुलने के मीन्स ये नहीं कि आपने 10 मिनट अब देख ली, 10 मिनट बाद में देख ली, इस तरह ठीक नहीं हो पाने का। मेरा कहने का मतलब ये है कि आप एक जगह बैठ के एक क्लास प्लीज़ कोशिश करना कि ये एक ही बार में ख़त्म हो जाए, अदरवाइज ये क्वेश्चन फिर लेंथी क्वेश्चन होते हैं इतने बड़े। अगर मैं दिखाऊं आपको कुछ तो कितने क्वेश्चन काफ़ी लेंथ में अगर देखा जाए तो देखो कितने बड़े बड़े लेंथी क्वेश्चन होते हैं, और फिर उन्हें पढ़ने में दोबारा इतना टाइम लगेगा। तो यानी जब दो बार में ऐसे काम हो नहीं पाने का तो फिर आप खुद ही डिमोटिवेट हो जाओ, अगर छोड़ दोगे ये नहीं होने का, ठीक है ना, समझे दोस्तों। तो मेरा कहने का मतलब है ये कि आप एक बार में बैठ कर और स्टार्ट करना अपना, ठीक है ना, अपनी क्लास अच्छे से देखना। तो ज़्यादा नहीं कुछ मेरे हिसाब से यानी जितनी भी देर की क्लास बन सकती है मुश्किल से एक घंटे की क्लास बनेगी, ठीक है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। तो क्लास हमारी आपको पता है शुरू कैसे करते हैं, कैसे करते हैं हम अपनी क्लास। क्लास शुरू करते हैं हम अपने आज के विचार से। आज का विचार क्या है जी दोस्तों, ज़िंदगी में तकलीफ़ कितनी भी हो, ज़िंदगी में तकलीफ़ कितनी भी हो, कभी हताश मत होना, क्योंकि दोस्तों धूप कितनी भी तेज हो, समंदर कभी सूखा नहीं होता। तो बात आई दोस्तों समझ में, कितनी भी आप पर आपत्ति आ जाए, कितनी भी दिक्कतें आ जाए, तो आप हताश मत हुआ करो। हताश होने से आप अगर डीमोटिवेट होते हो, डीमोटिवेट होने से होगा क्या, डीमोटिवेट होने से आपके साथ ये दिक्कत होगी कि आप काम करना बंद कर दोगे। आप ना काम करना बंद मत किया करो, यानी इट मीन्स कि आप अपनी पढ़ाई का काम निरंतर जारी रखें। इसका मतलब ये होगा कि अगर आप अंदर रेगुलरिटी होगी तो दोस्तों सब कुछ होगा। देखो, समय हर कुछ माँगता है, हर चीज़ समय मांगती है, ठीक है? तो ये भी ज़रूरत है, इसमें भी समय चाहिए। तो समय होने के लिए आपको रेगुलरिटी आपके अंदर होनी चाहिए, तभी आपको कामयाबी मिलेगी दोस्तों, ठीक है ना? अदरवाइज़ बिना कामयाबी के कुछ नहीं, सॉरी रेगुलरिटी के कुछ नहीं मिलने का आपको। इसलिए आप हताश हो जाते हो, एक एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हुआ, एक एग्ज़ाम ना क्वालिफाई होने की वजह से लोग भाई मर गए, हम तो परेशान हो गए। इस तरह नहीं दोस्तों, हताश कभी नहीं होना, जब तक है दम जब तक लगाते रहो, ठीक है ना? बस कोशिश रखो कि ये मेरा आखिरी अटैम्प्ट है और इसी अटैम्प्ट में मैं कर दिखाऊंगा, ठीक है ना दोस्तों? चलिए शुरू करते हैं क्लास। तो पहली क्लास की अगर बात करी जाए तो पहली क्लास एक थी दोस्तों वर्ताकार शेप में, हमने इस तरीके से बात करी थी, ठीक है? ये तो वर्ताकार थी। तो अगर बात की जाए ये वर्ताकार, ठीक है, वर्ताकार या गोल मेज, एक शब्द प्रयोग कर रहे थे हम, गोल मेज। तो दो इसके लिए एक यानी फर्स्ट क्लास जो हमारी थी, ठीक है दोस्तों, फर्स्ट क्लास हमारी सीटिंग अरेंजमेंट की इसी पे ही बनाई गई, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर आपको, ठीक है, अगर आप देखना चाहो तो ये क्लास पहले देख सकते हैं। उसके बाद आज की जो क्लास होगी, आज की क्लास दोस्तों हमारी होगी लाइन बेस, यानी एक रेखा के, एक रेखा पर दो तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। यहाँ पे एक रेखा पर तो बंदे कुछ आमने सामने भी बैठ सकते हैं इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। अच्छा, यहाँ कुछ वर्ड यूज करेगा, जैसा कभी-कभी उत्तरोमुखी मतलब उत्तर की साइड मुख किए हुए, ठीक है ना, या उत्तरोमुख मतलब उत्तर की ओर उसने मुख कर चेहरा कर रखा है। दक्षिणोमुखी तो दक्षिण की साइड चेहरा होगा, या फिर एक दूसरे की तरफ फेस किए हुए बैठे रहेंगे। तो ठीक है, इसमें देखा जाए तो एक बंदा सपोज ये बैठा हुआ, तो अगर देख लें यहाँ पर हम इस साइड में देखते तो इस साइड में चलोगे दायां ओर यानी राइट हैंड पड़ता है तो दाएं ओर, ठीक है ना, दाएं ओर, उसे बोलोगे आप राइट हैंड, ठीक है ना, राइट साइड। और इधरली साइड अगर देखा जाए तो बाएं ओर, बाएं ओर, और इस साइड में बोला जाएगा आपका लेफ्ट साइड, ठीक है ना, इस साइड में बोला जाएगा लेफ्ट साइड। तो ऐसा ही जस्ट अपोजिट होगा, दाएं है तो इधर हो जाएगा आपका राइट, राइट का मतलब तो समझ गए ना, राइट का मतलब हो गया अब बाएं ओर, तो इधर तो हो गया राइट, ठीक है ना, और यहाँ पे लेफ्ट, तो अपोजिट हो जाएगा दोनों एक दूसरे के, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछ ले सपोज कि इन पर नाम लिख देते हैं, ये ए है, ये बी है, ये सी, ये डी और ये हो गया ई। अगर देख लिया जाए तो सी के दाईं ओर दूसरा कौन है? सी के दाईं ओर दूसरा ई है, ठीक है ना दोस्तों, बात आई समझ में। सी के दाईं ओर दूसरा कौन है? ई है। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। या ए के दाईं ओर पांचवा कौन है, या सॉरी पांचवा तो है नहीं, चौथा कौन है, तो ए के दाईं ओर पांचवा कौन है? ई। या ई के, ठीक है, ई के बाईं ओर चौथा कौन है? तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं फिर। तो पहला क्वेश्चन जो स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों हम, इसमें है कुछ ऐसा, छह लड़के A B C D E F तीन तीन समूह में दो पंक्तियों में एक दूसरे के सामने मुंह करके खड़े हैं। दो पंक्तियां बनाई गई, एक पंक्ति तो ये है भाई, एक पंक्ति ये है, छह थे तो इस तरीके से उन्होंने इसे रख दिया एक दूसरे के सामने फेस किए हुए। अच्छा, क्या कहा? अच्छा तो दोस्तों देखो, हमें तो शायद ज़्यादा अनुभव है, इस वजह से हमें कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन आपको दिक्कत हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि एक ही बार में आप इसे सेटअप कर पाओ। तो इसके ना दो तरह से लेके चलना आपको, ठीक है, मतलब कि दो कंडीशन इसके साथ एक साथ लेके चलनी चाहिए, ठीक है। अब चलो मान लिया अगर एक दिशा, अभी बताता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा। तो देखो पहला है बी डी के बाएं है, बी जो है डी के बाएं है। अब आप सोच रहे होगे अगर मैं यहाँ डी रखता हूँ तो बी कहाँ होगा, यहाँ बाएं था, आपको दिखाया था मैंने। अब आप सोच रहे हैं यहीं क्यों नहीं, यहाँ क्यों नहीं रखा, कोई बात नहीं, ठीक है, आप यहाँ भी रख सकते हो। इसलिए कह रहा कि मैं दो डायग्राम बना के चलो, आप जरूर नहीं यहाँ से रख दो। चलो आगे बढ़ते हैं। एफ सी के विपरीत खड़ा है, एफ जो है सी के विपरीत खड़ा है, तो यहाँ सी तो कहीं है नहीं, हमें पता नहीं है। जो पंक्ति के एकदम दाहिने सिरे पर है, दाहिने सिरे पर कौन है, मैंने बताया था लास्ट वाली क्लास में कि जो शब्द अगर प्रयोग हुआ, जो सेकंड आदमी के लिए प्रयोग हुआ, मतलब सी, तो सी जो है दाहिने सिरे पर है, ठीक है, तो एफ इसके सामने हुआ है। अच्छा, और डी के विकर्णित है, डी के विकर्णित भी हो गया, ठीक है। आगे ई किसी सिरे पर नहीं है, ई किसी सिरे पर नहीं है तो ई मिडिल में है, तो बचा एक बंदा, एक बंदा यहाँ पर कितना बचा ए। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं दोस्तों। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है तो जाहिर सी बात क्वेश्चन का आंसर देंगे। तो ए के विपरीत कौन खड़ा है? ए के विपरीत देखो कौन खड़ा दोस्तों, कौन है? डी। तो ऑप्शन डी ठीक रहेगा, यानी डी इसका आंसर रहेगा आपका, ठीक है ना। ए के विपरीत कौन खड़ा है तो डी। यहाँ पर और क्वेश्चन भी बन सकते थे। सी के विकर्णित कौन है? डी है। ए के विकर्णित कौन है? एफ है। ई के, ई के अपोजिट कौन है? ठीक है, बी। और बीच में कौन है? ठीक है ना दोस्तों। देखो कितने पांच क्वेश्चन बन सकते थे यहाँ से। समझ में आई मेरी बात? चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, आ जाएगी समझ में, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो A B C E F G, ठीक है, उत्तरोन्मुख होकर एक सीधी पंक्ति में बैठे हैं। उत्तर की साइड में फेस कर रखा। अब अगर देखा जाए तो ये होता है डायरेक्शन, यहाँ नॉर्थ, यहाँ ईस्ट, यहाँ साउथ एंड यो वेस्ट। तो ऊपर की फेस में, इसमें साइड में इन्होंने फेस किए हुए बैठे हैं। और कितने बंदे हैं? छः। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये हैं छः बंदे हैं, ये बैठे हुए इस तरीके से। अच्छा, जरूरी नहीं है इसी क्रम में हो, जैसा इन्होंने बोल रखा कि ऐसे ही क्रम में आप जैसा चाहे बिठा सको, लेकिन कंडीशन फॉलो होनी चाहिए। चलो, एफ और ए, एफ और ए के बीच में तीन लोग बैठे हैं। अब थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, अभी बैठा नहीं सकते। न तो एफ और न ए किसी पंक्ति के अंतिम छोर पर हैं, यहाँ तक ठीक है दोस्तों। तो अब हम बैठा सकें, अंतिम छोर पर नहीं बैठा सकते, तीन लोग इनके बीच में है तो ये बैठा दिया हमने, ठीक है ना। उसने खुद कह दिया कि इनके अंतिम छोर पर नहीं बैठे। अंतिम छोर, छोर पर नहीं बैठने का मतलब ये है कि इनके बीच में, एक मिनट दोस्तों, ये आदमी कुछ मेरे ख्याल से कम तो नहीं हो रहे। हम्म, तो ये हो गया A B C D E F, सात हैं दोस्तों, सात हैं दोस्तों, एक बंदा और बना लो। तो एक काम करें, थोड़ा सा इसे तो कर देते हैं रफ, है ना। और यहाँ लिख देते हैं एफ, क्योंकि इनके बीच में तीन तीन होने ज़रूरी थे, तीन हो नहीं रहे थे बंदे, ठीक है ना। चलिए हम्म उसके बाद क्या कहा, ए और जी के बीच में केवल दो लोग बैठे हैं। इधर देखो, इधर दो लोग बैठ नहीं सकते, तो यहाँ जी होगा, ठीक है ना। अच्छा, ई न तो ए, ई न तो ए और वही एफ का पड़ोसी है। उसने कहा ई न तो ए का पड़ोसी है न एफ का, तो इसका मतलब यहाँ रखो मिडिल में, क्योंकि यहाँ रखोगे तब भी ए का पड़ोसी बन गया और इधर यहाँ से भी बनता है। अच्छा, अब है ई बी के बाएं तीसरा है, बाएं क्या है दोस्तों, ई बी के बाएं तीसरा है, बी के बाएं, तो जाहिर सी बात है अब बी के बाएं हैं तो बाएं किधरली साइड है, अब मैंने बताया था इस साइड क्या चलोगे बाएं, एक दो तीन, तो ई के बाएं तीसरा। अच्छा, बी ए का निकट पड़ोसी नहीं है, नहीं है, बिल्कुल सही है, बी ए का निकट पड़ोसी। अच्छा, ई सी का निकट पड़ोसी है, ई सी का निकट पड़ोसी नहीं है, सॉरी ये सी होगा, फिर एक बंदा बचा होगा, कौन बच गया, A B C D, D बच गया, तो ये रख देते हैं हम यहाँ पर। तो हमारी जो है दोस्तों पजल तैयार होगी, इनका अरेंजमेंट तैयार है। अब देखो देखो दोस्तों, क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी लगेगा देखने में, लेकिन ऐसे ही अगर आप इसे एक मिनट में सोल्व कर लेते हो, पाँच क्वेश्चन आप कर सकते हो एवरेज, और क्वेश्चन के मुकाबले ज़्यादा अच्छा ही नहीं का रहेगा, ठीक है ना। होगा ये प्रैक्टिस तो दोस्तों, ये तो देखो मानना पड़ेगा आपको, प्रैक्टिस करनी होगी बहुत ज़्यादा। चलिए, सी के संदर्भ में ई का स्थान क्या है, सी के संदर्भ में ई का स्थान क्या है, चलिए कोई बात नहीं, सी के संदर्भ में देखते हैं ई का स्थान। अच्छा, सी के संदर्भ में ई का स्थान, कोई बात नहीं, करते हैं। तो <clears throat> तो बताओ सी के संदर्भ में ई का स्थान क्या है, तो देखो एक दो तीन, और कौन सी डायरेक्शन चल रही है, दाईं ओर, तो सी के संदर्भ में देखकर ई का स्थान दाईं ओर तीसरा, तो दाईं ओर तीसरा कौन सा ऑप्शन है, पांचवा ऑप्शन ठीक रहेगा इसका, ठीक है ना, दाईं ओर तीसरा, ठीक है ना। मैं लिख देता हूँ इस क्वेश्चन पे दाएं और तीसरा, ठीक है ना। चलिए अच्छा निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा पंक्ति के दो अंतिम छोरों को बैठे को लोगों को दर्शाता है? तो देख लेते हैं कौन कौन बैठा है। एक तो सी, एक बैठा हुआ बी, तो कौन सा है? बी सी, तो ऑप्शन तीन यानी बी सी आपका ठीक रहेगा, ठीक है ना। चलिए बी और ए के बीच में कितने लोग बैठे हैं देख लो, एक दो तीन चार, सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कहाँ चले गए हम? अच्छा एक एक दो तीन चार, चार बंदे बैठे हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो चार दोस्त बैठे हैं, कितने हैं? चार लोग। अगर चार लोग बैठे हैं तो ऑप्शन रहेगा आपका फोर। चलिए अब इसके बाद दी गई व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? अच्छा डी के, एक मिनट ये दोबारा बैठा देता हूँ दोस्तों, मेरे तो याद है एक बार मैं बनी हुई जो पजल है तो मैं जल्दी से बैठा देता हूँ एक बार, क्योंकि अब व्यवस्था थोड़ी सी क्वेश्चन ऐसे ही हो चुके हैं, मैं भी साथ हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर बी था और यहाँ पर एफ और ए के बीच में ऑलरेडी तीन बंदे थे, फिर यहाँ पर जी था, इसका पड़ोसी नहीं था, फिर इसके बाद ठीक है सी का पड़ोसी था, यहाँ पर डी था, ये सब थे, ठीक है ना दोस्तों। अब दी गई व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? ठीक है, डी के बाएं दो लोग बैठे, डी के बाएं दो लोग बैठे हैं, तो बताओ ये बात तो पहले ही सत्य है, डी के बाएं दो लोग बैठे हैं। अच्छा ई एफ के तुरंत बाएं हैं, नहीं ये बात तो गलत है। अच्छा ए और डी एफ और बी के बीच में बैठे हैं, ए और डी एफ और, ये भी गलत है दोस्तों। अच्छा बी के दाएं केवल एक व्यक्ति है, कोई तो व्यक्ति नहीं है उधर दाएं साइड, इनमें से कोई सत्य नहीं, पहला ही सत्य है दोस्तों, तो ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है ना, दो लोग जी। चलिए एक आखिरी क्वेश्चन और है दोस्तों। अच्छा निम्नलिखित में से कौन ए और जी के बीच में बैठा है? ए और जी के बीच में बैठा है तो कौन बैठा है? डी और ई। कौन बैठा है? डी, हाँ ये है ऑप्शन दो, डी और ई, ठीक है ना दोस्तों, ये लीजिए। चलिए नेक्स्ट की तरफ। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन भी काफ़ी बड़ा है दोस्तों, तो थोड़ा ध्यान से रखना, ठीक है ना, तो ध्यान से।
तो ठीक है ना दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। अच्छे से ध्यान से पढ़ा आपने क्वेश्चन ये तो गुड, अगर ध्यान से पढ़ा फिर तो कोई प्रॉब्लम होने की नहीं दोस्तों, अगर नहीं पढ़ा तो फिर पूरी प्रॉब्लम होगी दोस्तों, ठीक है ना। अगर नहीं पढ़ा गया तो फिर पूरी पूरी समस्या होगी। चलिए शुरू करते हैं। दस व्यक्ति, आदमी भी ज़्यादा हैं, दस व्यक्ति A B C D E यानी पाँच और पाँच की पंक्तियों में, दो पंक्तियों में इस प्रकार बैठे हैं कि पहली पंक्ति में एक व्यक्ति दूसरी पंक्ति के एक व्यक्ति के ठीक सामने मुंह किए बैठा है। चलिए, मतलब कि दो पंक्तियां हैं कुछ इस तरीके से दोस्तों। ए ये हो गया, पांच बंदे इसमें हैं, एक दो तीन चार पाँच, इसी तरीके से एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अच्छा ध्यान से, एक दूसरे की ओर मुख किए बैठे हैं। पहली पंक्ति के जो बच्चे हैं, यानी पहली पंक्ति आपको माननी कौन सी होगी, जिनका फेस उत्तर की साइड है, तो ठीक है ना। अच्छा चलिए शुरू करते हैं। प्रथम पंक्ति में बी एच के तुरंत दाएं बैठा है, तो उत्तर की फेस यानी इनका है, तो बी एच के तुरंत दाएं बैठा है, एच के दाएं बैठा हुआ। अच्छा अभी देखो यहाँ नहीं रख सकते, यहाँ नहीं रख सकते, ठीक है। यहाँ क्यों नहीं रख सकते आप, मेन बात क्या है, क्योंकि कॉर्नर पर उन्होंने कहा नहीं अभी, ठीक है ना, कॉर्नर पर। चलो पहले थोड़ा सा पढ़ लो। जो डी के ठीक सामने है, जो मतलब कि एच के लिए काउंट होगा, एच जो डी के ठीक सामने है, समझ गए ना। सी पंक्ति के अंतिम किनारे पर बैठा, देखो जो किनारे पर होते हैं ना पहले ही बोल देते हैं सी कहाँ पर बैठा हुआ है, तो इसलिए पहले हम इसे ऐसा कर लेते हैं, यहाँ पे बी एच के तुरंत दाएं है, अगर यहाँ पर हम एच रख लेते तो बी इधर है, और कौन सामने बैठा हुआ है बताओ, कौन सामने बैठा हुआ, डी की, मैंने बताया जो किसके लिए, दूसरे के लिए। चलिए अच्छा, सी दूसरी पंक्ति के अंतिम किनारे पर है, अंतिम किनारे पर, और डी के दाएं दूसरा है, बाएं दूसरा सॉरी, तो डी के बाएं दूसरा की अगर देखा जाए तो इधरली साइड, मैंने बताया था कि अगर इधर राइट होगी तो, तो लेफ्ट इधर होगी, थोड़ी सी ध्यान से दोस्तों, ठीक है। और एफ के ठीक सामने है, लो जी एफ यहाँ पे है, एक मिनट रुक जाओ दोस्तों, कुछ गलत पढ़ लिया गया।
अच्छा यहाँ तो आ गया सी, यहाँ तक हो गया। हाँ दोस्तों ये गलत पढ़ लिया गया था। ए डी के तुरंत दाएं हैं, ए जो है डी के तुरंत दाएं, ए अगर यहाँ पर है तो डी हो गया यहाँ पर। चलिए और क्या है, और एफ के ठीक सामने है, ए है, ठीक है ना दोस्तों, एफ के ठीक सामने है, ये लीजिए एफ के ठीक सामने। और क्या कहा गया, जी ई के ठीक सामने है, जी जो है ई के ठीक सामने है। अच्छा अब ई की जगह आपको बनानी होगी, तो अगर ई आप, अच्छा जो दूसरी पंक्ति के एक किनारे पर है, इसका मतलब उधर तो एफ हो गया और यहाँ पे ई बैठ गया और यहाँ पर हो गया ये जी, ठीक है ना, बस ठीक है, बनने वाला एक और आदमी कौन बंदा बचा है, तो जे रह रहा है, ये जे किसी किनारे पर नहीं है तो जे यहाँ पर बैठा है। लो जी बैठा दिया हमने, सब बैठ के, गैप ज़्यादा ले लिया हमने। अच्छा निम्नलिखित में से व्यक्तियों का कौन सा जोड़ा पहली पंक्ति के दो किनारों पर बैठा है? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा पहली पंक्ति के दो किनारों पर बैठा है? ये तो थी फर्स्ट रो, अच्छा जी ये थी सेकंड रो। तो फर्स्ट रो के पंक्तियों पर किनारों पर कौन बैठा है? एक बंदा और है, कौन रहा हुआ, ठीक है ना, तो आई रह रहा दोस्तों, आई आना चाहिए। अच्छा तो कौन कौन है इसमें? जी फर्स्ट रो, फर्स्ट रो की बात हुई तो फर्स्ट रो में है क्या? जी और आई है दोस्तों। कौन है? जी और आई, तो ऑप्शन थ्री ठीक रहेगा। अच्छा बी के बाएं दूसरा कौन है? बी के बाएं दूसरा कौन है? बी के बाएं, तो एक दो तीन, यानी एफ है दोस्तों। कौन है? एफ। एफ रहेगा ऑप्शन चार आपका, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, ई के बाएं तीसरा कौन है दोस्तों? ई के बाएं एक दो तीन, तो कौन है? जे, ठीक है ना। कौन है दोस्तों? ई के बाएं तीसरा कौन है? तो निम्न में से कोई नहीं, तो इनमें से जे है दोस्तों, जे और पांचवा ऑप्शन आपका ठीक रहेगा, ठीक है ना। चलिए अच्छा, तो यहाँ के बाद अब क्या है नेक्स्ट? ए निम्नलिखित में से किन दो व्यक्तियों के बीच में बैठा है? ए बताना आपको निम्नलिखित में से किन दो व्यक्तियों के बीच में बैठा है। एक मिनट दोस्तों, ई और डी के बीच में, किन के? ई और डी, तो ई और डी ऑप्शन दो, ई और डी के बीच में ए बैठा है, ठीक है ना दोस्तों। चलिए अच्छा बी के ठीक सामने कौन है? बी के ठीक सामने कौन है? ठीक है, देख लेते हैं दोस्तों एक बार पजल को, एक मिनट। बी के ठीक सामने, बी के ठीक सामने जे है दोस्तों। कौन है? जे। फर्स्ट ऑप्शन और जे आपका आंसर ठीक रहेगा, सही है। तो चलिए नेक्स्ट, तो नेक्स्ट है दोस्तों, नीचे दी गई जानकारियों को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें, उसके नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। छह व्यक्ति दो कतारों में है, कोई बात नहीं, इसे पढ़ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कितने हैं? छह व्यक्ति दो कतारों में हैं। लो जी, दो कतार बना देते हैं। एक तो होगी ये कतार, एक व्यक्ति होगी ये कतार। छह हैं तो तीन तीन का एक समूह बना हुआ। ये देखो कब बोल भी रखा उन्होंने। ये लो जी, तीन बंदे ये हैं आपके और तीन बंदे ये हैं। अच्छा, जो बात कही गई उसे पढ़ेंगे ध्यान से। यू आर के दाईं ओर दूसरा है, यू जो है आर के दाईं ओर दूसरा है। देखो वैसे तो अगर यहाँ रखा है, यहाँ पे यू ठीक हो जाएगा, पर फिर भी एक बार आप ट्राई कर लेना, यहाँ पे भी हो सकता है। अच्छा, पी, पी कतार में सबसे अंतिम है। पी जो है कतार में कहाँ है, क्या है? सबसे अंतिम। ठीक है, तो ध्यान से देखना पड़ेगा अभी। <clears throat> यानी दो जगह बची हुई, इधर भी हो सकता है और इधर भी, इधर ट्राई कर लेते पहले। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। टी क्यू का पड़ोसी है, टी जो है क्यू का पड़ोसी है और क्यू आर के सामने है। बस ये ठीक थी मेन बात। यहाँ क्यू है, यहाँ पर टी है, एक बंदा और बचा हुआ कौन है दोस्तों? देखो पी क्यू आर एस बचा हुआ, तो एस हो जाएगा यहाँ पर। चलो आंसर दीजिए। देखो दोस्तों, मैंने पहले ही कहा था दोस्तों, भले ही आपको ये पजल यानी जो क्वेश्चन दिया गया उसे सोल्व करने में एक या डेढ़ मिनट लगती हो, आपको लगता हो कि ज़्यादा समय लग रहा, पर ऐसे ही पांच क्वेश्चन आप हल कर सकते हो उसी एक मिनट के अंदर। ठीक है ना दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा एक कतार में है? एक कतार में पी टी क्यू है इसमें कहीं? पी टी क्यू, हाँ दूसरा ऑप्शन ठीक है दोस्तों, इसमें लिखा हुआ पी टी क्यू, ठीक है ना। चलिए तो दूसरा ऑप्शन ये ठीक है।
अच्छा, यदि P तथा Q अपना स्थान आपस में बदल कर लें तो ठीक Q के दाएँ P और Q स्थान चेंज कर लें, यानी यहाँ पे P हो गया, सॉरी Q हो गया और यहाँ पर हो गया P। तो पूछा क्या गया, तो Q कर ले तो Q के ठीक दाईं ओर कौन बैठेगा, Q के ठीक दाईं ओर बताओ, Q के ठीक दाईं ओर कौन बैठेगा, यानी Q इधर आ गया, दाईं ओर कौन बैठा बताओ, तो दाईं ओर कुछ है ही नहीं, समझ रहे मेरी बात। तो अगर ये चेंज कर लें तो दाईं ओर क्या बचा, फिर कुछ भी नहीं, ठीक। सॉरी दाईं दाईं ओर तो बच रहा दोस्तों, एक मिनट, बाईं ओर पूछा दोस्तों, हाँ बाईं ओर कोई नहीं बचता, तो बाईं ओर ना बचने की वजह से यहाँ पर ऑप्शन कौन सा रहेगा, इसमें निम्न में से कोई नहीं, पाँच आंसर ऑप्शन रहेगा आपका, ठीक है ना, तो कोई नहीं, ये लीजिए, ठीक है ना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यक्ति, कौन सा व्यक्ति समूह एक दूसरे के सामने है। अच्छा पी क्यू एस टी, एक मिनट देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे है P Q, P Q E है दोस्तों, ये तो यही ऑप्शन ठीक रहेगा, एक दूसरे के सामने है। अच्छा दोस्तों ठीक से सीरीज से देखना, एक मिनट में बना लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर दिक्कत हो रही है, इसमें जो बोला गया उसी के अकॉर्डिंग काम करना होगा ना। यहाँ हो गया क्यू और यहाँ पर हो गया टी और यहाँ पर हो गया पी और यहाँ पर हो गया यू, अच्छा ये हो गया एस और ये हो गया आर। देखो कौन से एक दूसरे के सामने है, पी यू है, सॉरी पी यू नहीं है, एस टी, हाँ एस टी तो है, आर यू नहीं, पी एस, तो पहली ऑप्शन है आपका कौन सा, दूसरा ऑप्शन ठीक है, एस और टी आमने सामने बैठे हुए दोस्तों, ठीक है ना। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन को सत्य है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है, जल्दी से पढ़ लेते हैं। यह पी आर के दाईं ओर दूसरा है, जो पी है आर के दाईं ओर दूसरा है, ये तो गलत ही है क्योंकि आर और पी में तो कोई संबंध है ही नहीं, जैसा हमने देखा था, ठीक है ठीक है, आर ऊपर है और ये नीचे है, तो इसमें तो कोई संबंध है ही नहीं, पहला गलत। टी क्यू के दाईं ओर है, टी जो है दाईं ओर दूसरा है, ये भी गलत है, ठीक है ना। अच्छा अब देखा जाए तो नेक्स्ट यहाँ पे है सॉरी दाईं ओर नहीं, दाईं ओर ही है। टी क्यू के दाईं ओर है, टी जो है क्यू के बाईं ओर, सॉरी बाईं ओर है। ये तो ठीक है दोस्तों, ये तो ठीक हो रहा। और देख लो, आर और क्यू एक दूसरे के विकर्णित हैं, आर और क्यू नहीं विकर्णित होने चाहिए, या तो ऐसे होने चाहिए थे या इस तरीके से, है ना, ये ठीक नहीं है। चलिए, एस और पी के दाईं ओर है, एस पी के दाईं ओर है ना, ये भी संबंध गलत है। तो अगर देखा जाए तो ऑप्शन इसका दूसरा ही ऑप्शन ठीक रहेगा दोस्तों, ठीक है ना, टी क्यू वाला, ये लीजिए। चलिए नेक्स्ट पर, तो निम्नलिखित में से कौन एक दूसरे के सम्मुख नहीं है, यानी एक दूसरे के सामने नहीं है। यहाँ पर क्या कहा गया, ये आर क्यू भी है, पहला ही ऑप्शन है ऐसा दोस्तों, टी एस भी है, टी एस, ठीक है, इसके बाद यू पी, और जी इसके बाद हो गया, क्या हो गया, आर यानी पी टी, पहले वाला ही ऑप्शन ठीक है। चलिए अब देख लो, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है दोस्तों, थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं, कोई बात नहीं। इसमें भी क्या किया, ये प्रश्न निम्नलिखित जानकारियों पर आधारित है, इसे ध्यान से पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। A B C D E F G H I दस सदस्य जो एक्स और वाई टीम में बटे हैं, एक टीम तो एक्स है एक वाई है, प्रत्येक टीम में पांच सदस्य हैं, इसका मतलब पांच बंदे एक साइड में बैठे हुए, कुछ इस तरीके से रखिए, ये ये हो गए पांच, ठीक है ना, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर भी एक, ज़्यादा दूर हो गया, दो तीन चार और पाँच। अच्छा, जो एक्स टीम का एक सदस्य है, ठीक है, एक्स टीम का, ये है एक्स टीम, ठीक है ना, ये एक्स होगी और ये होगी वाई टीम। अच्छा चलिए, एक्स टीम का सदस्य वाई टीम के सदस्य के ठीक सामने है। एक्स टीम के सदस्य का मुख उत्तर की ओर है, ये लीजिए, ये हमने ठीक किया, इनका फेस उत्तर की साइड है, ऊपर की ओर देख रहे हैं। अब जो है कंडीशन रखते हैं, क्या कहा गया, डी ए के दाएं हैं, डी जो है ए के दाएं हैं, ठीक है, डी ए के दाएं तीसरा है, डी जो है दोस्तों ए के दाएं तीसरा है, ए के दाएं, अगर मैं एक यहाँ रख लेता हूँ तो एक दो तीन, तो डी यहाँ बैठा है, ठीक है ना दोस्तों। और जी के एकदम सामने बैठा है कौन, ए, जाहिर सी बात है। और शब्द है दोस्तों, अगर जो शब्द होता तो दूसरे के लिए पढ़ते, पर और शब्द है, थोड़ी सी ध्यान से रखना ये। तो मतलब अब पहले के लिए वर्ड होगा यूज आपका, तो यहाँ पर होगा जी। बी जी के एकदम दाएँ बैठा है तो यहाँ पर बी होगा, और दक्षिण की ओर मुख है, ठीक है बिल्कुल। एच बी के दाएँ तीसरा है, एच बी के दाएँ तीसरा है, एक दो तीन, एच यहाँ पर हो गया। और एफ के ठीक सामने है, ये लीजिए एफ के ठीक सामने है। सी ए ई, सी जो है ए व ई के बीच में, सी ए व ई के बीच में, यहाँ पर सी और ये आ गया बीच में, ठीक है ना। एच बी के दाएँ तीसरा है, एच जो है बी के दाएँ तीसरा है, ये तो हो गया, ये डबल हो गया एच के, नहीं नहीं ठीक है। अच्छा, इसने कहा कि सी ए ई के बीच में और आई के ठीक सामने, आई है दोस्तों ये जो अजीब सा लग रहा है ना देखने में, तो सी आई के ठीक सामने एक बंदा और बचा हुआ आपका, मे बी जे होगा, अच्छा जे को यहाँ पर रख देते हैं, बस सब कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो क्या रहेगा आपका, सी के बाएँ दूसरा कौन है, सी के बाएँ दूसरा कौन है। अब सी ये है दोस्तों, अब सी के बाएँ देखना है दूसरा, तो बताइए जल्दी दोस्तों, सी के बाएँ दूसरा कौन है, बताओ। सी के बाएँ इधरली साइड, एक दो, यानी ए और एफ, एफ रहेगा आंसर इसका, फर्स्ट आंसर ठीक रहेगा, ठीक है ना, आंसर रहेगा फर्स्ट, ये लिख दिया मैंने आंसर, ये, ये लीजिए। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समूह एक पंक्ति में बैठा है, ए ई आई, तो थोड़ा सा ये टफ सा पड़ सकता है, इसे बना ही लेते हैं जल्दी, ठीक है ना, यहाँ पे बना लेते हैं। और एक क्वेश्चन के लिए जल्दी से, हम्म, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर था दोस्तों एफ ए सी और यहाँ पर था ई और ये था डी। एक मिनट दोस्तों, एच जे आई, यहाँ पर था एच जे आई बी और यहाँ पर बचा हुआ था आखिरी बंदा जी, ये था दोस्तों। अब बताओ कौन है निम्नलिखित में से एक पंक्ति में बैठा हो। एच आई ई सॉरी है नहीं, ए सी बी ये भी नहीं है, सी डी आई ये भी नहीं है, एच आई जी ये ऑप्शन चौथा, जो चार ऑप्शन है एच आई जी ये सही है दोस्तों, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट की तरफ। डी के दाएँ कौन बैठा है, सॉरी बी के दाएँ, बी के एकदम दाएँ कौन बैठा है, ये बी है। अब मैंने बताया था इसका दाएँ इस साइड, इसका दाएँ इस साइड, तो ठीक है ना, चेंज हो जाएगा। तो बता सकते हो आप कौन है, बताओ जल्दी, आई। तो ये है ऑप्शन तीन, तो बी के दाएँ जो है ऑप्शन तीन यानी आई है, ठीक है ना। अच्छा चलिए नेक्स्ट, जे के एकदम बाएँ कौन बैठा है, जे के एकदम बाएँ, ये जे है, तो जे का इधरली साइड अगर देखा जाए तो इस साइड दाएँ, तो ये भी कौन बैठ रहा है, आई। जे के एकदम बाएँ बैठा है कौन, आई। तो चलिए, तो जे के एकदम ऑप्शन इनमें से कोई नहीं है वैसे, ठीक है ना दोस्तों। चल पांचवा ऑप्शन ठीक है यहाँ पर, पाँच, और ये आई आंसर ठीक रहेगा आपका। तो एक क्वेश्चन और है, जे के एकदम सामने कौन बैठा है, तो अब भी क्वेश्चन कुछ ज़्यादा हो गया दोस्तों, तो इसी पर बना देता हूँ मैं जल्दी से, है ना। पाँच बंदों के लिए, ये भी पाँच के लिए, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये H J I B G, ये हो गया डी ई सी ए एफ, ठीक है ना। तो जल्दी से जे के एकदम सामने, जे के एकदम सामने कौन है दोस्तों, ए, ऑप्शन ए। तो दूसरे ऑप्शन का ए ठीक रहेगा आपका आंसर, ठीक है ना दोस्तों। आई बात समझ में। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। तो ये है क्वेश्चन नंबर, ठीक है दोस्तों। तो ए बी सी है ना, ए बी सी और एफ खाने की मेज पर आमने सामने बैठे हैं, यानी खाने की मेज है आमने सामने बैठे हुए, कोई बात नहीं। अब तो बी ए सी के बीच में है, बी जो है ए सी के बीच में है। चलिए कोई दिक्कत नहीं। राजनीति और व्यापारिक विशेषज्ञ है, तो मैं बैठा ही देता हूँ दोस्तों, इनमें थोड़ी सी कंडीशन रहेगी तो जल्दी से बैठा देते हैं, क्योंकि इन पर नाम भी लिखने होंगे। अब ये समय लग सकता है, थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें कृपया आप लोग। ये लीजिए, यहाँ पर बी जो है ए और सी के बीच में है, तो बैठा लेते हैं यहीं पे ही। तो ए सॉरी ए इधर रखना पड़ेगा और बी रखोगे आप यहाँ पर, और ये हो गया सी। अच्छा, राजनीतिज्ञ और व्यापारी एक छोर पर हैं, राजनीतिज्ञ और व्यापारी एक छोर पर हैं। यहाँ पर लिख लो व्यापारी, क्योंकि इसमें तो बात हुई नहीं, और यहाँ हो गया राजनीतिज्ञ यानी पॉलिटिशियन, ठीक है ना। तो थोड़ा शॉर्ट में ही कर लेते हैं काम। चलिए, राजनीतिज्ञ, अच्छा लिखने जा रहा दोस्तों सही। अच्छा, ई एक सैनिक अधिकारी है, ई सैनिक अधिकारी, सी प्रोफेसर है, ये लीजिए, ये तो हो गया प्रोफेसर, ठीक है। और डॉक्टर की बगल में है, तो मतलब बी है डॉक्टर, ठीक है ना, ये डॉक्टर है। अच्छा अच्छा, व्यापारी इंजीनियर के सामने है, तो यहाँ फिर ये हो जाएगा इंजीनियर, इंजीनियर लिखना बहुत भारी हो रहा है दोस्तों, ठीक है ना। ये हो गया इंजीनियर, ये डॉक्टर हो गया, सब लिए ये प्रोफेसर है दोस्तों। अच्छा, डॉक्टर मध्य में बैठा है, बिल्कुल ठीक, मध्य में बैठा है और सैनिक अधिकारी के सामने है। यहाँ पे है दोस्तों सैनिक अधिकारी, ठीक है, इतना ही याद रख लो, सैनिक अधिकारी। तो ई एक सैनिक अधिकारी है, ई था सैनिक अधिकारी, ये लीजिए। सी एक प्रोफेसर है, ये भी ठीक हो गया, डॉक्टर के बगल में बैठा है। यहाँ तक तो सब कुछ हो चुका है, ठीक है। और दो बंदों की बात है भी, उनके बारे में हमें कुछ पता नहीं, जो भी कह नहीं सकते कुछ भी। तो चलो क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं, डॉक्टर कौन है। बस क्वेश्चन तो आसान सा ही पूछा गया वैसे दोस्तों, डॉक्टर तो बी है, ऑप्शन दो, दो ऑप्शन, डॉक्टर है बी। और देख लेते हैं कोई क्वेश्चन। अच्छा तो दोस्तों ये तो हमारा लास्ट क्वेश्चन था। ठीक है दोस्तों, फिर कैसे आज, आज ठीक है ना दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन था। अच्छा दोस्तों, तो आप को कैसी लगी ये क्लास कमेंट के माध्यम से आप ज़रूर बताइएगा। आज की क्लास आपके लिए यानी कैसी रही, आपके विचार क्या हैं दोस्तों। अगर कुछ आप किसी तरह का सुधार चाहते हो तो वो भी आप ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, और हाँ दोस्तों, अगर क्लास आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, ठीक है, और हो सके इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में फैलाने की कोशिश करना। ठीक है ना दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। Thanks for watching.